अर्की, महाभारत काल से जुड़ी घटनाओं के प्रत्यक्ष प्रमाण आज भी प्रदेश में देखने को मिलते हैं। ऐसा ही एक प्रत्यक्ष प्रमाण अर्की से कुछ ही दूरी पर दानोघाट स्थित एक शिला पर दूसरी विशालकाय शिला को देखने से मिलता है। कहा जाता है कि यह शिला अज्ञातवास के दौरान भीम ने दानो नामक राक्षस को डराने के लिए धामी से गुलेल के ज़रिए यहाँ फेंकी थी, जो कि आज भी करोड़ों वर्षों से वही स्थापित है। यह पत्थर करोड़ों वर्षों से इसी स्थान पर एक पत्थर पर विद्यमान है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कहा जाता है कि जब पांडव अज्ञातवास के दौरान हिमाचल के धामी आए थे तो भीम ने गुलेल से यह पत्थर फेंका था जो अर्की के दानोघाट में जाकर एक शिला पर अटक गया था। भारी भरकम इस पत्थर को देखने से सभी आश्चर्यजनक रह जाते हैं कि यह इस पर आज दिन तक कैसे टिका है। शिमला मंडी नेशनल हाईवे से कुछ दूरी पर स्थित ढलानदार जगह पर एक पत्थर पर टिके इस अद्भुत विशालकाय पत्थर को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। स्थानीय निवासी जगदीश चंद का कहना है कि यह पत्थर करोड़ों वर्षों से इसी जगह पर विराजमान है। कहा जाता है कि भीम ने गुलेल से इस पत्थर को धामी से यहाँ फेंका था। वहीं कराड़ा घाट के साथ लगते गाँव सोराइला निवासी संजीव शर्मा का कहना है, अगर सरकार इस जगह को पर्यटन की दृष्टि से विकसित करे तो यह एक पर्यटक स्थल बन सकता है। कराड़ा गाँव के रहने वाले चमनलाल शर्मा का कहना है कि आंधी तूफ़ान व भूकंप आने पर भी इस पत्थर को आज दिन तक कोई नुकसान नहीं पहुँच पाया है। कुदरत के इस नज़ारे को विकसित करने के लिए अगर सरकार कोई प्रयास करे तो इसे आने वाले समय में पर्यटन की दृष्टि से विकसित करके जहाँ स्थानीय लोगों को आजीविका कमाने का अवसर प्राप्त होगा, वहीं सरकार के राजकोष में वृद्धि होगी।
बहुत लोग आए। धामी वाले राजा ने भी परीक्षा बड़ी कोशिश करी कि इस पत्थर को गिराया जाए, लेकिन जब जब भी यहाँ पहुँचे, शिमला से मंडी रोड के समीप ही 35 किलोमीटर के साथ ही ये पत्थर जो है, ये पत्थर इसी प्रकार से पहला से लेकर के स्थित है। ये भीम जी का चलाया हुआ वो लोग बड़े प्रत्यक्ष लोग होते थे और इसकी यादगार में इसको बनाया।
मेरा नाम चमन शर्मा मैं दानूघाट पंचायत स्थायी निवासी गांव कराड़ा घाट से हूँ। हमारी सारी उम्र हो गई इस पत्थर को ऐसे ही देखते हैं बत्तीस साल मेरी उम्र ही कम ना मात्र का गैप है। लेकिन इसको आज तक कुछ भी नहीं हुआ सात लोगों के घर भी है जैसे आप देख सकते हैं नीचे। तो ये लोगों का अब स्थान बना है यहाँ पे बहुत ही बढ़िया है। गवर्नमेंट से भी हम यही चाहेंगे कि यहाँ पे कुछ टूरिस्ट टूरिज्म के लिए भी बढ़ावा दिया जाए और लोगों को रोजगार भी मिले और ये धरोहर जो हमारी है प्राचीन ये भी बनी रहे।
नमस्कार जी, मेरा नाम संजीव शर्मा है और मैं यहीं का स्थानीय निवासी हूँ, दानोघाट पंचायत का, जो कि आपके शिमला के साथ लगता क्षेत्र है। रहा करता था तो उसको डराने के लिए, भगाने के लिए एक पत्थर गुलेल में मारा था, जो कि पत्थर आज भी यहाँ विद्यमान है।
हम चाहते हैं कि सरकार और यहाँ स्थानीय प्रशासन हमें सहयोग करे ताकि इस क्षेत्र को, दानोघाट क्षेत्र को, आपने देखा होगा बहुत सुंदर क्षेत्र है, पर्यटन की दृष्टि से भी हम थोड़ा डेवलप कर सके और इस इस जो ये हमारी पुरानी धरोहर है इसको भी थोड़ा सा महत्व मिल सके और ये जो स्थान है पुरानी चीज़ है, ये चीज़ अच्छी बन के रह सके।
अर्की से नीरज गुप्ता की रिपोर्ट।